नमस्कार दोस्तों, cricket with Sachin Bora में फिर से एक बार आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताऊंगा wicket keeping tips tennis ball से। हमारे यहाँ ग्लव्स से टेनिस बॉल को कलेक्ट किया जाता है, जो भी विकेट कीपर होता है। कहीं पे मैंने ये भी देखा कि बिना ग्लव्स के भी करते हैं। दोनों तरीके से आप कर सकते हैं। हाथों की सेफ्टी के लिए हमारे यहाँ इसको पहनते हैं। काफ़ी दोस्तों का ये क्वेश्चन था कि कितनी दूर से wicket keeping करनी चाहिए और कैसे करना चाहिए, कितना डिस्टेंस होना चाहिए। तो ये सब चीज़ें मैं आप लोगों को बताऊंगा, बेसिक स्टेप से लेके किस टाइप से आपने शुरुआत करनी है। अगर आप बिल्कुल बिल्कुल भी wicket keeping नहीं जानते तो आपने कैसे करना है। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन ये था कि कितनी दूर से wicket keeping करनी है। दोस्तों ये डिपेंड करता है कि आपका बॉलर कितना फास्ट है, बॉलिंग में कितनी स्पीड है, उसके ऊपर डिपेंड करता है। ज़्यादा से ज़्यादा मेरे हिसाब से कम से कम टेनिस बॉल में लगभग चार मीटर से पीछे से wicket keeping करना चाहिए अगर आपका बॉलर स्लो है, क्योंकि अगर 120, 125, 30 की स्पीड आती है तो इत, इतने से ज़्यादा नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर आप ज़्यादा दूर जाएंगे तो आपको जो एज लग के कैच आएगा वो काफ़ी आगे गिर जाएगा। वो अगर फास्ट बॉलर है, आपको पता है कि मेरे गांव में कौन कौन से फास्ट बॉलर है, आप उसके ऊपर प्रैक्टिस करने के बाद आपको जज होगा कि कितना दूर उसका बॉल बैट पर एज लग के कितनी दूर तक जाता है, उसी हिसाब से आप अपना डिस्टेंस आगे या पीछे कर सकते हैं। दूसरी दूसरा सवाल ये पूछा था कि पीछे किस साइड में खड़ा रहना है। इसका सबसे बेस्ट ऑप्शन ये होता है कि आप बॉल आपको कहाँ से दिख रही है। wicket keeping का सबसे जो खड़े रहने का जो प्लेस है वो है ऑफ साइड में। ऑफ साइड में जब भी आप खड़े रहोगे आपको पूरी बॉल दिखेगी। अगर आप मिडिल स्टंप में खड़े रहते हैं तो आपको आगे से बल्लेबाज खड़ा होगा, आपको बिल्कुल भी बॉल नहीं दिखेगी या लेग से। तो सबसे बेस्ट प्लेस होता है ये। और यहाँ पे भी आपने बैठना है ताकि बिल्कुल बॉल का टप्पा आप देख सको, उसके बाद ही जजमेंट करके आप उसके पीछे लग सको। दोस्तों नेक्स्ट आता है स्पिन बॉल के ऊपर। स्पिन बॉल के ऊपर हमेशा ही बिल्कुल यहाँ पे बिल्कुल ही ऑफ स्टंप के बगल में यहाँ पे खड़ा रहा जाता है। कभी भी उसको देखा होगा आपने, बिल्कुल ऐसे बैठा रहता है। और जैसी बॉल को, इसमें सबसे इम्पोर्टेंट होता है बॉल को बहुत ही लास्ट मोमेंट तक देखना। अगर आपने बॉल को लास्ट मोमेंट तक नहीं देखा तो बॉल निकल जाएगी पीछे को। और हमारे यहाँ जो है बाई का या लेग बाई का इसमें नहीं खेलते हैं, जो भी क्रिकेट है शायद कहीं पर खेलते होंगे। अगर खेलते होंगे तो उसके ऊपर और आपने और ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि जब भी लेग स्टिक की जो बॉल आती है वो सबसे ज़्यादा मुश्किल होती है विकेट कीपर के लिए पकड़ने के लिए। उसके लिए आपने किस तरह से प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, आपने बल्लेबाज खड़ा करना पड़ेगा जब भी आप प्रैक्टिस करते हैं। पहले तो आपने एक बॉल कलेक्ट करना सीखना है। उस समय अगर आपका बल्लेबाज नहीं भी है तो तब भी चलेगा। आप बिल्कुल बॉल जब भी आती है बॉल को इस तरह से या इस तरह से लेने की प्रैक्टिस करें, बॉल को नॉर्मल है के। लेकिन जब आपने एक्चुअल में मैच खेलना है तो मैच से पहले जब भी आप प्रैक्टिस करते हैं बल्लेबाज को खड़ा करना पड़ेगा, क्योंकि विदाउट बल्लेबाज का बहुत ही मुश्किल होता है wicket keeping करना। जब बल्लेबाज खड़ा रहता है उसमें थोड़ा दिक्कत आती है क्योंकि बॉल दिखती नहीं, बॉल दिखती नहीं, इसलिए आपने बैठना पड़ेगा, आपने सिर्फ बॉलर पर ही ध्यान देना पड़ेगा।
जब बॉल का टप्पा खाता है, बॉल को टप्पा को बहुत ही करीबी से देखना, उसके बाद देखते ही आपने बॉल पर नज़र रख के करना। आप अगर आप बल्लेबाज को देखने लग जाओगे तो आपकी बॉल हंड्रेड परसेंट मिस हो जाएगी, क्योंकि अक्सर मैंने देखा जब भी कोई wiket keeping करता है कि वो मैच देखने लग जाता है कि ये बल्लेबाज कैसे खेल रहा है, उसको देखोगे तो आपको अपनी बॉल नहीं दिखेगी। इसलिए आपका सबसे इम्पोर्टेंट है कि आपने सिर्फ बॉल पर ही ध्यान देना है। आपका एकदम करीब लगोगे, एज भी लगेगा तो बॉल पर नज़र होगी तो एज लगती तब भी आपके हाथ में आ जाएगी। अगर आप बल्लेबाज को क्रिकेट खेलते हुए देखोगे तो आप वो चीज़ करना भूल जाओगे। इसलिए सबसे इम्पोर्टेंट है बॉल पर नज़र रखना बिल्कुल लास्ट मोमेंट तक, और बिल्कुल उसी डायरेक्शन में जिस डायरेक्शन में बॉल आ रही है उस डायरेक्शन में आपने हाथ ले जाना। और लेग की बॉल जो मुश्किल होती है पकड़नी, अगर बाई रन वाला नहीं है, लेग बाई वाला नहीं है तो तब तो कोई दिक्कत नहीं, बॉल जा भी सकती है क्योंकि रन है नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। बट जहाँ पे रन वाला खेलते हैं वहाँ पे इंपॉर्टेंट है, जैसे ही आपको लगता है आप इस साइड को खड़े हैं, जैसे आपको लगता है कि बॉल मिडिल में भी आ रही है तो आपने सट से ये कदम आगे बढ़ाते हुए इस साइड को निकल जाना। हल्का सा स्टार्टिंग में तो आपने आइडिया ही लगाना पड़ता है। बॉल पर नज़र रखिए, बैट्समैन सामने खड़ा होता है, बैट्समैन के यहाँ जैसे बॉल आती है तो बॉल दिखती नहीं है उस समय, तो उसके बाद बॉल के बाउंस के हिसाब से अपने आइडिया लगाना पड़ता है कि किस साइड को बॉल जाएगी, उसी हिसाब से आपने ग्लव्स को ले जाना पड़ता है। ये सबसे इम्पोर्टेंट है इसमें। डिस्टेंस के लिए मैंने बता दिया, उतना पीछे रहना, उसके हिसाब से आपने स्लिप लगाना है, क्योंकि बॉलर का अगर बॉल अच्छा बाउंस होके आ रहा है उसमें हंड्रेड परसेंट एज लगने के चांस होते हैं, तो आपने पीछे खड़ा रहना कम से कम चार या पाँच मीटर छः मीटर तक बॉल की स्पीड के हिसाब से। वो आपको इस कितना दूर खड़ा रहना वो आपको जैसे मैंने पहले बताया था, आपको तब पता चलेगा जब आप अपने जो फास्ट बॉलर है उसके साथ प्रैक्टिस करोगे, तब आपको पता चलेगा कितना बाउंस होके आ रहा है, उसी हिसाब से आपने पीछे खड़ा रहना है। एज लगने के बाद थोड़ा सा और तेज़ होती है बॉल, तो आप उसी हिसाब से उसी डिस्टेंस में खड़े रहना है। नेक्स्ट जो पकड़ने के लिए, जैसे मैं हमेशा एक कैच के लिए भी वीडियो बनाया था, हमेशा बॉल को बॉल को लेके पीछे को ले जाना, कभी भी हाथ ऐसे रोकना नहीं है, बॉल हमेशा ही आपने पीछे को खींचना है। जब भी बॉल आती है बॉल को पीछे की तरफ खींचना है, चाहे मिडिल में हो चाहे लेग की तरफ हो, बॉल को आपने पीछे खींचना पड़ेगा, अदरवाइज़ आपका बॉल ड्रॉप हो जाएगा। दोस्तों जो नेक्स्ट है वो एकदम क्लोज रह के कीपिंग करना fast bowling में भी, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि बल्लेबाज बहुत आगे बढ़ के खेलता है या चहलकदमी करता है, आगे जाता है पीछे जाता है, ऐसे घूमता रहता है, तो उसको डराने के लिए आपने बहुत ही बिल्कुल स्टंप में पक्के ही wicket keeping करनी पड़ती है ताकि वो आगे न निकले। बहुत सारे बल्लेबाजों की ये आदत होती है कि वो आगे बढ़ के ही खेलने की कोशिश करते हैं और बहुत अच्छा खेलते हैं, तो अगर एक भी बॉल मिस होगी तो आप उसको स्टंपिंग कराएंगे, तो इसलिए उसको उसको डराने के लिए ताकि वो आगे न जाए, उसको उसके माइंड को डिस्टर्ब करने के लिए आपने बिल्कुल नज़दीक लगना पड़ेगा। जितना आप नज़दीक लगोगे मुझे तो उतना सरल लगता है wicket keeping करना, क्योंकि पहले बाउंस में सीधे हाथ में आती है, बट इसके लिए आपको प्रैक्टिस की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि इसमें क्या है, बॉल काफ़ी स्पीड से आता है और जैसे बिल्कुल बिल्कुल आप देखिए इसमें सिर्फ जो यॉर्कर बॉल होती है उसमें थोड़ी सी दिक्कत आती है क्योंकि बिल्कुल पास में टप्पा खाती है वो, तो उसके लिए भी आपने प्रैक्टिस करनी पड़ेगी अलग से। और जो पीछे की बॉल शॉर्ट बॉल होती है उस कभी उछल के इतनी ऊपर चली जाती है तो उसके लिए एकदम से ऐसे करके हाथ ले जाना पड़ता है, चाहे लेग में जाए ऑफ में जाए। तो उसमें थोड़ा सा जो एज लग के कैच होता है स्लिप ये पीछे साइड में, उसमें थोड़ा सा आपका चांस मिस हो सकता है क्योंकि बहुत तेज़ी से बॉल आती है, उस एज लगते ही बिल्कुल आपने पकड़ना पड़ता है। तो उसके लिए आपने क्या करना पड़ेगा, जो स्लिप है उसको बिल्कुल जहाँ पे आप विकेट कीपर खड़ा रहता है उसकी जगह आपने फील्डर को लगाना पड़ेगा, फर्स्ट स्लिप को उसकी जगह दूसरा स्लिप लगाना पड़ेगा, ताकि आप नज़दीक में रहें तो एज भी लगे तो उसके पास कैच चला जाए। ये सबसे इम्पोर्टेंट है। और इसके लिए नज़दीक के लिए आपने जैसे मैंने बताया था, जो आपका सबसे फास्ट बॉलर है गांव का, उसको बोलिए कंटिन्यू बॉल करे और आपने बैट्समैन को खड़ा करना है। बैट्समैन के साथ ही जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना फ़ायदा रहेगा। खाली बॉल से करोगे तो आपको जब मैच में बिल्कुल आइडिया नहीं आएगा क्योंकि बॉल दिखती नहीं है। तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट है बल्लेबाज को खड़ा करके उसको बोलते रहे, आगे पीछे जाए, चहलकदमी करे, उस हिसाब से आप प्रैक्टिस करोगे। इसमें एक ही है कि आपने बिल्कुल इस तरह से बैठना है, अगर खड़े रहोगे तो आपको बॉल दिखेगी नहीं, बॉल दिख भी जाएगी तो उसका बाउंस का पता नहीं चलेगा। यहाँ पर से देखने में बॉल को एकदम गौर से देखना कहाँ बॉल टप्पा खा रही है, बॉल टप्पा खाते सीधे आपकी नज़र लास्ट तक रहनी चाहिए, तभी आपकी बॉल कनेक्ट होगी, एज भी लग गया, आपके हाथ में बॉल आएगा। आप बैट्समैन को देखने लग जाओगे तो बॉल मिस हो जाएगी। और लेग साइड का जैसे मैंने बताया, यहाँ पर आप खड़े हो, आपको पहले पता चल जाता है हमको, बॉलर जैसे बॉल देता है, यहाँ बॉल जाती आपने एक स्टेप आगे लेके इस साइड को आ जाना है, अदरवाइज़ आपकी बॉल निकल जाएगी। ये आपको प्रैक्टिस करके ही होगा। बल्लेबाज को खड़ा करो, उसको बोलो, बॉल वो अच्छी बॉल भी डालता है तो उसको बोलो बार बार उसके लेग में बॉल डाला कर, ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए। प्रैक्टिस आपकी तब इसी टाइप से होगी। इस साइड की तो ऑफ साइड तो फिर भी थोड़ा इजी रहता है, लेग साइड थोड़ा मुश्किल रहता है। उसको बोलो कंटिन्यू उसके लेग में बॉल डाले, आपको तभी आइडिया आएगा। धीरे धीरे प्रैक्टिस करते करते ही आपको आइडिया आएगा। बॉल डालो, एक स्टेप निकलो, यहाँ निकलो, बॉल डालो, इस तरह से प्रैक्टिस करते रहो।